ज्योतिष और पंचांग के अनुसार एक अति शुभ मुहूर्त होती है जो मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया है। अब आपकी मर्जी है कि आप अति शुभ मुहूर्त में करें या आप पूरे दिन में। अगर बाबा श्याम के जन्मदिन पर आप व्रत रखते हैं तो आपको इसके दो फल प्राप्त होंगे, यानी अब सभी श्याम भक्तों को जय श्री श्याम। श्याम भक्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे। श्याम भक्तों, बाबा श्याम का जन्मोत्सव आने वाला है। बाबा श्याम के जन्मोत्सव में किस प्रकार से हमें तैयारी करनी चाहिए और किस प्रकार से बाबा श्याम का जन्मोत्सव को मनाना चाहिए और बाबा श्याम का जो जन्मोत्सव मनाया जाएगा उसकी पूजा का शुभ मुहूर्त कब है, सुबह के समय आप किस समय बाबा श्याम की पूजा करनी चाहिए या संध्या के समय किस समय पूजा करनी चाहिए, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी बात बताने वाला हूँ। साथ ही आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि देव उठनी एकादशी वाले दिन जो शुभ मुहूर्त है या शुभ तिथि है वो किस समय से किस समय तक रहेगी, व्रत का पारण होगा, व्रत का पारण कब होगा, पूरी जानकारी एक ही वीडियो में आज आपको मिलने वाली है। इसके बाद आपको किसी और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो श्याम भक्तों, पूरी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा जिससे आपको पूरी जानकारी मिल सके। हर साल कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को बाबा श्याम का जन्मोत्सव मनाया जाता है, यानी कि देवउठनी एकादशी, जिसे हम प्रबोधिनी एकादशी या देवोत्थान एकादशी के नाम से भी जानते हैं, वो मनाया जाता है। तो श्याम भक्तों, इस दिन भगवान विष्णु अपने योग निद्रा से पूरे चार महीने बाद जागते हैं, इसी कारण से इसे देवउठनी एकादशी के नाम से जानते हैं। तो श्याम भक्तों, देवउठनी एकादशी से कुछ दिन पहले से ही हमें अपने घर की अच्छी तरह से साफ सफाई कर लेनी चाहिए। हालांकि दीपावली वगैरह त्यौहार के समय तो हमने अच्छे से साफ सफाई कर ही ली होगी, परंतु क्या होता है उसके बाद हमारे घर में फिर से थोड़ी बहुत धूल मिट्टी वगैरह रह जाती है। उसकी अच्छी तरह से साफ सफाई करने के बाद हमें अपने घर को सजाना चाहिए। जिस प्रकार से हमने दीपावली में सजाया था उसी प्रकार से देवउठनी एकादशी वाले दिन अपने घर को अच्छे तरह से सजाना है। और सजाने के लिए आप जो दीपावली में लाइट्स वगैरह आपने यूज़ किया था वो लाइट्स वगैरह का प्रयोग कर सकते हैं। आपको अपने घर को इस प्रकार से सजाना है कि दूर से देखने वाला व्यक्ति देख के ही बोले कि आपके घर में आज उत्सव है, क्योंकि हर किसी ने उत्सव मना लिया, यानी दीपावली के रूप में, भाई दूज के रूप में और गोवर्धन पूजा के रूप में और ना जाने कितने ही उत्सवों को उन्होंने मनाया है। परंतु आप जब इस दिन अपने घर को अच्छी तरह से डेकोरेट करेंगे, सजाएंगे और पूरे जगमग दिए लगाएंगे तो हर आदमी के दिमाग में एक ही बात होगा कि जरूर कोई श्याम भक्त है, श्याम प्रेमी है। तो श्याम भक्त तो उसको भी लगना चाहिए कि आज आपके घर में कुछ विशेष त्यौहार है, यानी विशेष उत्सव की तैयारी हो रही है। तो श्याम भक्तों, इस प्रकार से अपने घर को सजाना है आपको। आपको क्या करना है, अपने घर को सबसे पहले अपने मुख्य दरवाजे पर अशोक के पत्ते या आम के पत्तों के एक धागे में पिरो कर लटकन जिसे बोलते हैं दरवाजे के मुख्य द्वार पे लगाना है, क्योंकि माना जाता है कि इस दिन अगर आप इस तरह से अशोक के पत्ते और आम के पत्तों को कोई भी एक जो आपको मिल जाए वो अगर आप लगाते हैं तो अति शुभ माना जाता है। इसके साथ साथ आपको अपने घर के मंदिर में भी इसी प्रकार से एक लटकन बनाना चाहिए और उस पत्तों को लगाना चाहिए। श्याम भक्तों, देवउठनी एकादशी वाले दिन सुबह जल्दी जल्दी उठ जाइए और उठने के बाद नहा धोकर स्नान इत्यादि करने के बाद भगवान को स्नान करा दीजिए, विष्णु भगवान को पंचामृत से स्नान इत्यादि करा दीजिए। स्नान इत्यादि कराने के बाद जिस प्रकार से हम भगवान की पूजा अर्चना करते हैं, उनके मंत्रों का जाप करते हैं, उसी प्रकार से हमें उनके मंत्र वगैरह का जाप कर लेना चाहिए। उन्हें bhog prasad वगैरह समर्पण करिए और उसके साथ साथ आपको क्या है, घी का दिया जो होता है वो भगवान के समक्ष जला देना है। और इसके साथ साथ जो उनके मंत्र हैं, बाबा श्याम की जो मंत्र है, भगवान विष्णु की जो मंत्र है, उन्हें आपको जप करना चाहिए। श्याम भक्तों, इस दिन आपको बाबा श्याम का चालीसा का भी पाठ करना चाहिए, क्योंकि कहते हैं बाबा श्याम का जन्मदिन है और बाबा श्याम को प्रसन्न करने के लिए हर कोई ना कोई कुछ ना कुछ करता ही है। हम बाबा श्याम से हर समय मांगते ही रहते हैं, बाबा श्याम से कुछ ना कुछ देने के लिए ही बोलते हैं, परंतु आज उनका जन्मदिन है तो बदले में हमें क्या देना चाहिए, उन्हें क्या उपहार देना चाहिए, क्योंकि जब किसी का जन्मदिन होता है तो हम उसके लिए उपहार लेकर जाते हैं। तो इसी प्रकार से आपको भी बाबा श्याम के लिए कुछ ना कुछ उपहार लेकर जाना चाहिए। पर परंतु आप जाएंगे कहाँ, क्योंकि इस दिन मंदिरों में काफ़ी अत्यधिक भीड़ होगी। आपके नज़दीकी में कोई भी श्याम बाबा का मंदिर होगा, जहाँ भी आप रहते हैं वहाँ नज़दीकी श्याम बाबा का मंदिर है, वहाँ आप जाइए, वहाँ जाकर बाबा श्याम को प्रणाम करिए। दूर से ही अगर दर्शन मिल जाए तो दूर से ही दर्शन कर लें। श्याम भक्तों, इस दिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब आप बाबा श्याम के दर्शन करने के लिए जाएंगे तो अत्यधिक भीड़ होने के कारण जो देखेंगे श्याम भक्त एक दूसरे को धक्का मुक्की करते हैं, आपको उस तरह से कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि श्याम भक्त हैं आप, बाबा श्याम के दर्शन करने के लिए आए हैं। क्योंकि जो ये बातों को नहीं जानते, जो अनभिज्ञ रहते हैं, वही लोग धक्का मुक्की करते हुए और बाबा श्याम के दर्शन पा लेना चाहते हैं। क्योंकि जो भक्त पहली बार आए हैं और वो जानना चाहते हैं कि अंदर ऐसे कौन से भगवान हैं, यानी अंदर कौन से देवता बैठे हैं जिनके लिए इतनी भीड़ उमड़ी हुई है। तो श्याम भक्तों, देवउठनी एकादशी वाले दिन बाबा श्याम की रथ यात्रा निकलती है, यानी इस दिन बहुत सारे लोग, बहुत सारे मंडल वाले बाबा श्याम को एक रथ में विराजमान करके उनकी रथ यात्रा निकालते हैं, साथ में निशान यात्रा भी करते हैं और निशान यात्रा करते करते बाबा श्याम के जयकारे लगाते हुए बाबा श्याम के मंदिर तक आते हैं। इस दिन आप बाबा श्याम को उपहार स्वरूप आप क्या देंगे इसके बारे में भी बताएंगे और देवउठनी एकादशी की शुभ मुहूर्त क्या है, पूजा का शुभ मुहूर्त आपको कब तक कर लेना है, ये भी आपको बताएंगे। तो श्याम भक्तों, इस दिन बहुत सारे लोग बाबा श्याम को केक का भोग लगाते हैं, यानी कि मावा मिश्री वाला जो केक होता है उसका भोग लगाना चाहिए। मावा मिश्री का जो केक होता है आपको मार्केट में मिल जाएगा और अगर मार्केट में ना मिले तो आप अपने घर में भी बना सकते हैं। अब आप पूछेंगे कि हमें बनाना कैसे है, तो श्याम भक्तों, यूट्यूब पर जिस प्रकार से आप ये वीडियो देख रहे हैं, इसी प्रकार से रेसिपी की बहुत सारी वीडियोस होती हैं, उनमें से अगर कोई भी वीडियोस देख लेते हैं तो उस वीडियो के अनुसार आप बाबा श्याम का केक बना सकते हैं, यानी बाबा श्याम को भोग लगाने वाला केक बना सकते हैं। एक दिन पहले ही आपको बनाना है, ऐसा नहीं है कि आप देव उठनी एकादशी वाले दिन बनाएंगे, क्योंकि उस दिन आपके पास वैसे ही इतने सारे काम रहेंगे। अगर आप पूरा दिन केक बनाने में लगा देंगे तो बाकी घर वगैरह को कौन सजाएगा, बाबा श्याम की स्तुति कौन करेगा, मंदिर कौन जाएगा। और अगर मंदिर आप नहीं जा पा रहे हैं किसी भी स्थिति में तो घर से ही बाबा श्याम को जन्मदिन की बधाई आपको देनी है। तो श्याम भक्तों, देव उठनी एकादशी दो हज़ार तेईस में आपको बता देता हूँ कब लगेगी। बाईस नवंबर दो हज़ार तेईस को, यानी कि रात्रि ग्यारह बज के तीन मिनट के बाद देव उठनी एकादशी तिथि लग जाएगी। और ये जो तिथि रहेगी अगले दिन, यानी कि तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस को रात्रि नौ बज के तीन मिनट तक ये तिथि रहेगी। तो श्याम भक्तों, यानी कि उदया तिथि के अनुसार देवउठनी एकादशी तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस को ही मनाई जाएगी। तो श्याम भक्तों, जो देवउठनी एकादशी का अगर आप व्रत रखना चाहते हैं या बाबा श्याम को कह रहे हैं कि बाबा श्याम आज आपका जन्मदिन है, जिस प्रकार से हम हम कृष्ण भगवान का जो जन्मोत्सव आता है, यानी कि कृष्णा जन्माष्टमी आती है, तो उस समय हम क्या करते हैं, कृष्ण भगवान के जन्मोत्सव के लिए व्रत रखते हैं। उसी प्रकार से आप बाबा श्याम का इस दिन व्रत कर सकते हैं कि बाबा श्याम का इस दिन जन्मदिन है। अगर बाबा श्याम के जन्मदिन पर आप व्रत रखते हैं तो आपको इसके दो फल प्राप्त होंगे, यानी कि एकादशी का तो फल प्राप्त होगा ही होगा और आपने बाबा श्याम के लिए जो व्रत रखा है उसका फल आपको अलग मिलेगा। तो श्याम भक्त, अगर आप इस दिन व्रत रखते हैं तो फल वगैरह को व्रत में आप ले सकते हैं। हम भक्तों, इस दिन आप जल वगैरह पी सकते हैं। बहुत सारे लोग सोचते हैं ना पानी के व्रत रखना है, ऐसी कोई बात नहीं है। आप इस दिन जल वगैरह ग्रहण कर सकते हैं और उसके साथ साथ आप फल वगैरह को ग्रहण करके आप अपने व्रत को रख सकते हैं। और अगले दिन आपको व्रत का पारण करना है, यानी कि चौबीस नवंबर दो हज़ार तेईस को व्रत का पारण होगा। तो यानी चौबीस नवंबर को आपको सुबह नौ बजे से पहले पहले आपको व्रत का पारण कर लेना है। ऐसा नहीं है कि आप ग्यारह बारह बजाएंगे, ये ना करें। उस दिन आपको व्रत का पारण करना है। और व्रत का पारण किस प्रकार से करना है, जैसे आपको सबसे पहले नहा धो के उसी प्रकार से भगवान की घर में पूजा करनी है, भगवान को घर में भोग लगाना है। उसके बाद आपको नज़दीकी किसी भी मंदिर में चले जाइए। अगर आपके नज़दीक में श्याम मंदिर नहीं है तो जो भी मंदिर है वहाँ पर आप चले जाइए, वहाँ पर भगवान को स्मरण करिए, भगवान का ध्यान करिए। अगर शिव मंदिर है तो शिव मंदिर में जाकर शिव भगवान के ऊपर जल अर्पण करिए और वहीं बैठकर भगवान विष्णु का ध्यान करिए, भगवान भोलेनाथ का ध्यान करिए, देवी देवता का ध्यान करिए। और उसके बाद वहाँ पर ध्यान करने के बाद, puja paath करने के बाद आप अपने घर की तरफ आएंगे। दो दिन पहले ही किसी ब्राह्मण को बोल के रखेंगे कि आपके घर में वो आकर प्रसाद ले जाएं। अगर आप उनको घर में बैठाकर प्रसाद खिलाना चाहें, घर में बैठकर प्रसाद का भोग लगवा सकते हैं, साथ ही उनका आशीर्वाद ले सकते हैं। और उसके बाद आपको कम से कम ग्यारह रुपये इक्यावन रुपये से आपकी सामर्थ्य है उस हिसाब से उसे दक्षिणा आपको देनी चाहिए। हो सके तो एक आध वस्त्र यानी कि वस्त्र आपको दान करना चाहिए। वस्त्र में आपको क्या दान करना चाहिए? वस्त्र में देखिए श्याम भक्तों, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पाँच सौ हज़ार रुपये की चीज़ें आपको दान करनी है। आप एक वस्त्र दान करिए। वस्त्र जो होता है सवा मीटर का आप गमछा ले सकते हैं, तौलिया वगैरह इस्तेमाल करते हैं उसी प्रकार से एक गमछा होता है, चालीस पचास सौ रुपये का आ जाता है, वो गमछा आप भेंट कर सकते हैं। यानी वस्त्र आपने भेंट कर दिया, दक्षिणा आपने भेंट कर दिया, भोजन आपने भेंट कर दिया, तो ये आपकी पूजा यहाँ पे संपूर्ण हो जाती है। श्याम भक्त, आप जो भी रोटी या पूड़ी बना रहे हैं गाय माता को आपको वहीं पर ग्रहण करा देना है। यानी मंदिर से जब आप बाहर निकलेंगे वहाँ गाय होगी आसपास में, तो गाय माता को वहाँ पर आपको रोटी वगैरह दे देनी है। भक्तों, अगर आपको ब्राह्मण नहीं मिलता है यानी पंडित वगैरह उस दिन काफ़ी सारे बिजी होते हैं उस दिन, क्योंकि उनकी काफ़ी डिमांड होती है उस दिन और वो कई लोगों के यहाँ जाते हैं, तो जिसके कारण से वो सभी के घर में नहीं जा पाते। तो आपको क्या करना है श्याम भक्तों, जब आप द्वादशी का जब व्रत का पारण करेंगे उसी दिन सुबह जल्दी उठने के बाद नहा धोकर आप भगवान की पूजा करने के बाद जो भी आप ब्राह्मणों को खिलाएंगे या गाय माता को खिलाएंगे वो आपको पहले से ही तैयार करके रख लेनी है, ताकि जब आप मंदिर से आए तो पुजारी जी महाराज यानी ब्राह्मण को आप भोजन करा सके और गाय माता को भोग लगाकर व्रत का पारण कर सके। और उसके साथ साथ भगवान को भी आपको भोग लगाना है, ना बुला सके किसी को या उस दिन ना हो सके कि कोई ना आ पाए, तो आपको इस तरह से अगर कोई गरीब आदमी है यानी गरीब कोई व्यक्ति भी है, अगर वहाँ बैठे रहते हैं देवउठनी एकादशी वाले दिन आप देखेंगे काफ़ी सारे मंदिर के बाहर लोग गरीब लोग बैठे रहते हैं, उन्हें आप वो भोजन को दे सकते हैं। अपने समक्ष उनको बोलिए आप वो भोजन को ग्रहण कर ले, क्योंकि वो लोग क्या करते हैं भोजन को लेते हैं और अपने थैले में रख लेते हैं या एक जगह रख लेते हैं, चखते नहीं है, तो उस समय आपको उन्हें थोड़ा सा चखा देना है। ऐसे आप किसी गरीब को भोजन दे सकते हैं। देखिए, अगर आपने किसी गरीब को भोजन दान दे दिया तो भगवान तक आपकी वो पहुंच जाती है भेंट और वो आपके भोजन को स्वीकार करते हैं। श्याम भक्तों, इस प्रकार से आपको भगवान की पूजा करनी है इस दिन। उठनी एकादशी के अगले दिन यानी व्रत का आपको इस प्रकार से पारण करना है। श्याम भक्त, अगर आप इस दिन फल वगैरह बांटना चाहे द्वादशी वाले दिन तो फल वगैरह भी बांट सकते हैं। श्याम भक्त, इस दिन अगर आप घर आते हैं तो घर आके आपको भगवान को प्रणाम करके और उसके बाद आपको भोजन को यानी कि प्रसाद को खुद ग्रहण कर लेना है। श्याम भक्तों, इस दिन बहुत सारे लोग हवन वगैरह भी करते हैं, बाबा श्याम की जोत वगैरह भी जलाते हैं। तो अगर आप हवन वगैरह या जोत वगैरह जलाना चाहें तो इस दिन आप जला सकते हैं द्वादशी के दिन। परंतु श्याम भक्त, द्वादशी वाले दिन बहुत सारा काम होता है, इसलिए एकादशी वाले दिन अगर आप जोत प्रज्वलित कर ले बाबा की या उस दिन आप ज्योत प्रज्वलित करके या हवन करके बाबा श्याम का ध्यान करें तो ज़्यादा सही रहता है, क्योंकि व्रत का पारण करेंगे, व्रत का सामान मनाएंगे, मंदिर जाएंगे, ब्राह्मणों को भोजन कराएंगे इत्यादि में काफ़ी समय लग जाता है। तो इन बातों को आपको ध्यान में रखना है। अब आपको बताने जा रहा हूँ श्याम भक्तों की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा। देखिए, मैंने डेट बता दी कब से कब तिथि लग रही है। अब पूजा का शुभ मुहूर्त जान लीजिए, यानी कि तेईस नवंबर दो हज़ार तेईस को पूजा का शुभ मुहूर्त कब होगा। श्याम भक्तों, सुबह का जो समय होगा वो छह पचास से लेकर सुबह के आठ बज के नौ मिनट तक आपको शुभ मुहूर्त है। ये जो मैं बातें बता रहा हूँ ये पंचांग के अनुसार है। ये इस समय अगर आप पूजा करते हैं तो भगवान की अति कृपा की बरसात होती है आपके ऊपर, उन्हें भोग भेंट करते हैं तो तो भोग के रूप में आप मावे मिश्री का केक वगैरह जो होगा इस समय भेंट कर सकते हैं। कम से कम इस दिन तो आपको सुबह जल्दी उठ ही जाना चाहिए, ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सारे काम निपटाने ही होंगे, तभी आपको पूजा का संपूर्ण फल मिलेगा। श्याम भक्त, अब मैं आपको बता दूं कि अगर आप रात्रि के समय बाबा श्याम को भोग लगाना चाहते हैं, यानी कि आप मावे मिश्री का भोग लगाना चाहते हो, तो रात्रि के समय आपका जो समय रहेगा वो समय है शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट से लेकर आठ बजकर छियालीस मिनट तक, यानी कि शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट से लेकर रात्रि आठ बजकर छियालीस मिनट तक, यानी नौ बजे से पहले पहले आपको बाबा को भोग लगा देना है, यानी मावे मिश्री का केक वगैरह जो है वो अर्पण कर देना है। श्याम भक्तों, वैसे तो इस दिन पूरे दिन ही शुभ मुहूर्त है, आप किसी भी समय बाबा को भोग लगा सकते हैं, बाबा को केक अर्पण कर सकते हैं, परंतु ज्योतिष और पंचांग के अनुसार एक अति शुभ मुहूर्त होती है जो मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया है। अब आपकी मर्जी है कि आप अति शुभ मुहूर्त में करें या आप पूरे दिन में कभी भी भोग लगा दें, वो आपकी मर्जी, कृपा दोनों में ही बरसेगी। श्याम भक्तों, इस प्रकार से आप देवउठनी एकादशी का व्रत करेंगे इस दिन और बाबा श्याम को इस दिन इस प्रकार से प्रसन्न करेंगे। अंडा रहित केक होना चाहिए, यानी एगलेस केक होना चाहिए। केक में बहुत सारे लोग, अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर करके आप भगवान के समक्ष रख के वो केक काट रहे हो तो ऐसी गलती कभी मत ना करें, क्योंकि ऑनलाइन में चीज़ मंगाएंगे वो एगलेस है या नहीं है कोई गारंटी नहीं होती है। जो विश्वास पात्र दुकानदार हो उसके पास जाएंगे, उसके पास जाके केक लाएंगे और अगर आपको मावे मिश्री का केक ना मिले तो आप उस केक को लाएंगे और उस केक को बाबा श्याम के समक्ष रखकर बाबा श्याम को अर्पण करेंगे। बाबा श्याम का जन्मदिन तो देखिए तेईस नवंबर को ही मनाया जाएगा, परंतु केक वगैरह जो है जो व्रत में है, सोच रहे हैं कि व्रत का पारण करने के बाद ही वो करेंगे, तो आप चौबीस नवंबर को, यानी कि जब आप बाबा श्याम का व्रत का पारण करेंगे उस तिथि उस समय में बाबा श्याम को केक का भोग लगा सकते हैं, यानी केक अर्पण कर सकते हैं। तो श्याम भक्तों, इस दिन बाबा श्याम को उपहार स्वरूप हम क्या प्रदान करें, यानी कि हम बाबा श्याम को क्या उपहार दे सकते हैं। सब कुछ तो बाबा श्याम का ही दिया हुआ है, यानी बाबा श्याम से ही लेकर बाबा श्याम को हम क्या दे सकते हैं। हम में इतना सामर्थ्य नहीं है कि हम बाबा श्याम को कुछ भी उपहार दे सके, परंतु बाबा श्याम को हम भजनों के द्वारा रिझा सकते हैं, अपने भाव रूपी आंसुओं द्वारा बाबा को पिघला सकते हैं, बाबा श्याम से प्रार्थना कर सकते हैं। इस दिन बाबा श्याम से हाथ जोड़कर बाबा श्याम से बस प्रार्थना करना है और किसी गरीब की मदद करने के लिए, यानी अगर हमें बाबा ने सामर्थ्यवान बनाया है तो किसी भी दीन दुखी की रक्षा करने के लिए बाबा श्याम से बोलना है कि मैं किसी भी दीन दुखी की, यानी जो मेरा सामर्थ्य में है, अगर मेरा इतनी शक्ति होगी शरीर में और सामर्थ्य होगा, तो इस तरह से बाबा श्याम के समक्ष प्रण लेना है, प्रार्थना करना है, उनसे विनती करनी है, बाबा श्याम से कहना है कि बाबा श्याम मुझसे जितना हो सकेगा मैं उतना कर सकूंगा, अगर मेरे सामर्थ्य में होगा, मैं इस लायक हूँ, अगर बन जाऊँ तो मैं हर किसी की मदद करने, यानी कि किसी भी एक व्यक्ति की जिसे आपकी ज़रूरत है उसकी आप मदद कर सकते हैं, ऐसा बाबा श्याम से कह सकते हैं। और आपकी मर्जी है कि आपको कैसे क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, वो आपकी मर्ज़ी है। ये तो मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया है, बाकी बाबा श्याम से बोलने के लिए यानी उपहार स्वरूप देने के लिए अपने आप को सौंपिए। होपफुली आपको पूरी बात समझ में आई होगी बाबा श्याम का जन्मदिन किस प्रकार से मनाएंगे। ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल के साथ बने रहे। सभी श्याम भक्तों को जय श्री श्याम।